अम्रेकम दोस्तों मैं हूँ आपको उस्टिम गांसलीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एकसान जैसा कि आपको पता है कि हम उकाड़ा किसासद के अवाले से एक सीरीज कर रहे हैं उकाड़ा हमास्तों में पहले एक 137 की वीडियो की थी उकाड़ा के लिए उसका श्राप्षिं में लिंक में देंगा रॉजमल वाला हल्का था वहां से कौन चीत रहा है? और पीटेऑ की तरव से बेस्ट लो और हो सकता है तो आज हम जिस हल्का की बात करेंगा वो है एन 136 न्यू नई हलका बंदी जो अभी एक महीना पहले एलेक्शन कमिशन जारी कि उसके मताबर कि उसका नंबर हो गया अब 136 पहले उसका 2018 में उसका नंबर था एन 142 तो एन 142 की मजूदा जो सुरतियाल बता दो कि यहां से 2018 के अंदर निया चोधरी रियाद लगजा जो हैं वो यहां से मने मुद्खिब हो एक लाक चालीजार वोड लेके जबकि उनके मकाबले पर थे तरीकें साब के राओ हसन सकंद्र खान वो जो राओ सकंद्र इकबाल साब के बेटे थे उन्हें लिए 75,000 वोड तो तक्रीबान 55,000 वोटों से यहां से रियाद जो हैं राओ सकंद्र इकबाल उनके और मियां महमत जमान जो हैं उनके दर्मेह तरिखी तोर पर रेलेक्शन होते रहे हैं और एक जुसरे के मकाबले में जीते रहे हैं यहां पे आप कहले के पिवस पार्टि नून लिग या राओ सकंद्र वरशीज मियां समान या अराई वर्जिजिज राओ election होता रहा है ये तरीकी इतवार से इन ही प्रादरियों के इर्द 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 और इन ही कैंडेट्स के इर्द इर्द ये election चलता रहा है 1985 में इस हल्का से मिया महम्मद खिमान पहले दफ़ा मने मुन्तखिब हुए आपको पता है तब गहर जमाती इंतखाबाद थे तो N110 थे उस वक्त N110 से ये पहली दफ़ा मने मुन्तखिब हुए गहर जमाती 1988 में यहां से राउसकंदर इकबार ने पहली दफ़ा अलेक्शन लड़ा और इनके मकाबले थे तो यहां से राउसकंदर ने पहली दफ़ा अलेक्शन लड़ा और जीत गए 1990 में इसी अलका से दोबारा यही मीदवार सामने आई यही और इस दफ़ा मिया मुन्तखिबार ने श्किस दी राउसकंदर इकबाल को फिर 1993 में एलक्शन हुए तो वापस राउसकंदर इस लड़के से जीते और मिया मुन्तखिबान कुछ किस्त होगी 2002 के अंदर जब अलक्शन हुए तो मिया मुन्तखिबान जो थे वो बी-ए की शर्थ पूरी नहीं करते थे शायद मैट्रिक भी नहीं थे उनके जो मुन्तखिबान कहते हैं तो वो अलक्शन से बाहिर हो गे और फिर यहां पे अलक्शन हुआ राउसकंदर के मकाबले में रा काफ लीग में रहे लेकिन ये राउसकंदर बेघ्र से जीतने के बाद राउसकंदर इकबल प्यफर पार्टी से मुनहरफ हो जाते हैं और पीफल्स पार्टी पै्ट्रियार्ट बनाते हैं इनके साथ उसमें यह वर्जमान हामर्यार हिराज और यह आपके राना नुरेश प्रवेज मुश्रफ को वोड देते हैं 2008 के लेक्शन आते हैं 2008 में प्रवेज पार्टी की तरफ से आरफ चोदरी अमीदवार होते हैं और मुस्लुम लिकाफ की तरफ से राहोसकंदर इकबाल लेकिन आरफ चोदरी की बीएक डिगरी का केस चार होता है उनके काख़ा नामजदगी मुस्तर्द हो जाते हैं तो इस तरह प्रवेज पार्टी का जो टिकट है वो अब चोदरी आरफ जो है वो चोदरी से जाद अलसन को ममीना दोर पर लोगों के गोल बेच देते हैं तो से जाद अलसन के बारे मिताता जाओं यह वो एक कॉंसलर लेवल के या एक नाजम लेवल के अमीदवार थे और उन्होंने बरादरी जंपे और प्रवेज पार्टी की वेव में क्योंकि बेंजीर वफात हो चकी थी प्रवेज पार्टी का टिकट हाट केक की तरह चल रहा था उन्होंने पैसे देख के मुबीना तोर पर लोग Land के कहने के मताबए चौदी रियारश से वो टिकट दे लिया और अजाद जिते तो अजाद लेकिन वो अन्होंने वळादा किए ुद्वेज पार्टी में हुआ है और बहुत से मैंने रफाई काम किये दो मैंने डी एच को अस्पिटल बनवा दी अप्ट्रेड करवा दी अस्पिटल लेकिन उकाड़ा की वाम ने मुझे मेरे मकाबल में कॉंसलर या नाजम लेवल के बंदे का है मैंने कवोड दे दिया तो इसी लोगों के मताबक इ इसी तकलीव में वो वफात पा गए 2013 के लेक्शन आए चोदरी आरफ पेपर्ज पार्टी छोड़कर नून लीग में आए और उनका केस तो सुख भी डिगर का चारा था लेकिन उने लेक्शन लेड़ने की जाज़त दी गई आरफ चोदरी ने ये सीड़ जीत ली और इनका लेकिन 2015 में उनकी जो डिगर का केस पेंडिंग था वो केस फिर सामने आ गया और स्प्रीम कोर्ट से उनकी आखरी पील भी मुस्तरद होगी और वो हमेशा हमेशा के लिए अलेक्शन पॉलिटिक से बाइड होगे और नाहिल होगे अब वहाँ पे जिम्नी दखाब होते हैं नून लीग अली आरफ चोदरी जो आरफ चोदरी के बेटे होने टिकर देती है पी टी आई मुहमद अश्रफ खान सोना जो पीवस पार्टी की सबाई वजीर भी रहे हैं दो दफ़ाए MP रेथ होने टिकर देती है और एक अजाद म शुष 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 रबेरा वह इस इलेक्शन में अजाद मीदवार र्याज अलाग जाजी की सपोर्ट करते हैं र्याज अलाग जाज एक इंडस्ट्री इस हैं उनकी फैमिली बहुत बड़ी इंडस्ट्री तलाती है उकड़ा में तो उनके साथ थे वह अलेक्शन उनकी जमाना जब्त हो जाती है वो तक्रिमें छे साथ जार वोड लेस पाते हैं इस तरह पहली दफार र्याज अलाग जाज की सलका में इंट्री होती है र्याज जाज की फैमिली के कारोबार काफी है वो घी का करोबार करते हैं चीनी का करते हैं चावल का करते हैं जिमीद जब्रवाद में से पैसे देते हैं और लोग अपने साथ भी मिलाते हैं और इस वज़ा से वह एक ऐसी फोर्स और ऐसा एक पैनल बना लेते हैं अलाके के अंदर और प्राने जितने भी जो कैंडेड होते हैं वो इतने नकम्यों नहल होते हैं कि उनके मकाबले में रियाद लग लग जाज नूनली के टिकेट पर लड़ते हैं और पीटेए के टिकेट पर राव हसन सकंदर लड़ते हैं हलाके रियाद लग जाज के पैनल में एक MPA का अमीदवार कमजोर होता है वो 14 मुनीबू लग को लेते हैं जो साबक MPA एक राम लग के बेटे हैं और वो पहली दफ जीते हैं बलकि उस MPA के कैंड़ेट को भी जुदवाते हैं वो भी तक्रीब 25,000 वोटों की लीड से जीज जाता है अपने हलका से अब बाते हैं जी मजूदा सूरत अलगी तरफ के मजूदा सूरत अलगया है और PTA के पास कौन से कैंड़ेट हैं और उनमें से अच्छा कैं वो मेशा वो सीरिस कैंड़ेट की दाज चार है वो चार कैंड़ेट हैं जी राव हसन सकंदर क्योंकि वो राजपुत ब्रादीर और राव ब्रादरी के वोट का एक उनके पास है फिर उसके बाद दूसरे नमबर पे हैं चोदरी मुसूद शाब गदर बेरा साहब जो तिसर कंपेन ने की और कंपेन के बाद एलेक्शन के बाद भी बिल्कुल इनेक्टिव रहे को डौइलमेंट के काम ने लिए नहोगा में लोगों से राप्ता नहीं रखा पूई खुशी कम्ण में शामल नहीं हुए कोई पार्टी लेवल पे बिल्कू जिए से गरमीन ने दिख किसी भी किसम के टिकेट के हकदार में नजमीं नहीं है दूसर नमबर पर आ जाते हैं चोधनी मसूश रबेरा साह उनका पहले जो हलका था वो नदीम बास रबेरा वाला उनका वो पुछ वहां से तो समसाम बुखारी वाले हलके से मैंने लड़े थे लेकिन एनने 141 पराना एनने 145 हो गया लेकिन वह वहां से मूव कर गए हैं एन 136 में क्योंकि जो नहीं हलका बंदी जारी किया है इसके मताबक उनका जो अबाई लाका उनका गाउं उनकी यूनिन कॉंसल उनके अलाके तीन यूनिन कॉंसल जो है तक गरीवन 15,000 वोट से 20,000 वोट के दर्मियान वोट ऐसा वोट है जो कि इनकी ब्रादरी का है या इनके जेरे असर है तो वोट अब इदर आ गया मेरे ख्याल में ये एक सीरियस कैनिन डेट है इस वक्त मने के पोजिशन के लिए है इस एन 136 जो नहीं हलका बंदी उसके मताब चोदरी ब्दलातायर साँ चोदरी ब्दलातायर और मैं रवधत Jádre kuin में इंटर लिंग करते हैं ये दोन coração एक ही समझे लेएं के फैंली है एक ही ग्रूप है मसला यहा है कि 2018 के लेक्ष्न में लेक्ष्न लड़ा और मैं रवधतार नóg में रवधतरस थाक किूए मैं रवधत लें लेक्शन लेंडना और चोजर अब्द्ला तार्वी कह रहे हैं कि मैं लेक्षन लेंडना है और सीड अंडि दोनों पास पास बेसिकली एक है इसका मेरे ख़ाल में उन्हों नहीं ने रिकवाल ने कर ला है कि चाहिए चोजर बघुणा अब्धिछार उप्टार MPA पे आजilation इन दोनों पॉसिशनों में से मेरे ख्याल में अगर अब्दुला ताहर साब MNPP पे जाते हैं और महर अब्दुस्तार MPA पे आते हैं तो हमारे लिए जाला बेतर है तो ये भी ऐक चाईस हो सकते है जौस अब्दुला ताहर भी M&A के लिए कच्छे चौइस हो सकते है मैं रुद्धुस्टार के वाले से मैं यह कोँगा कि उनके पास वोट है वरकर बंदे हैं लेकिन उनके पास लड़ने के लिए सरमाया बिल्कुल नहीं है वो एक middle class के लोगर middle class के अवामी बंदे हैं अबदुल्हातर साब जो है वो एक बहुत बड़े बिजनसमेन है उनके पास पैसा अलेक्शन लडने का और लेक्शन लड़ा आया है और उन्हें इस वक्त एक कहले कवामी उनकी एक वाम में एक उनकी तारुफ भी है आप जो सुर्तियाल है में यह स्वाल पैदा होता है कि कौन सा पैनल खड़ा किया जाए जो के ताफ टाइम दे सके हैं तो सबसे पहले तो मैंने जो एंड ने उसके इलावा आपके मसूस शबकतर बेरा हूँ चोजरी अब्दला तैर हूँ महर अब्दस्तार हूँ चोजरी सलीम सादक हूँ शेख इजाद अनवर हूँ या चोजरी वसीम हूँ चोजरी शफीक हूँ यह सब और लाकत बोदला साहब हूँ और राओ अश्रफ साहब पार्टी के और जो धड़ा में एक खास मुकाम रखते हैं सब को पहले तो एक प्लेट फार्म पे कठ्ठा होना होगा और एक कैंड़ेट एक पैनल नामज़द करना होगा मसला यह आ रहा है कि जो दोनों MP के कैंड़ेट हैं सलका के पराने जो 2018 के अंदर चोई स्रीम सादिक और चोई बजला ताजी उन्हें अच्छी फाइट भी दी थी ओ नूनली के लोगों को वो दोनों मसूश शबकर के साथ लेक्शन लड़ना ने चाहते हैं दोनों के उनके ख कैंड़ेट बनाया के बैठे हैं और उनके साथ कंपेंड का रहे हैं अगर यह सूरत्या रहेगी तो फिर वही मुर्गे की एक टायंग वाली सूरत्या लोगी के पारिटी आपस में लड़ती रहेगी और दबारा बड़ी लीड से रियाद लाग जाज जिए लेक्शन जीज लेक्शन लेड़न नहीं तो फोरन से पहले पैनल का इलान करकर टिकट का इलान किया जाए क्योंकि अब कोई भी ऐसा बड़ा अमीदवार या बड़ा स्यासदान या बड़ा एक्टिव बंदा या वरकर बंदा रहनीं गया जिसको पीटी आई के आने की उमीद हो कि उसका इतने भी जो कुछ ना कुछ अपना असर रसूख रखते हैं बंदे वो साभी कि सभी पहले पीटी आई के अंदर हैं अब कोई नया आने वाला मार्केट में कोई और बंदा नहीं रहा गया इस वाले से हमें कोशिश करनी चाहिए कि पार्टी को जल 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 टिकट जारी करे एक आया कि पैनल को पता हो कि कौन सा पैनल लाड़ रहा है वो छे माँ पांच माँ चार माँ जितना भी टाइम अभी मिलता है वो उसके दुरान अपनी कंपेंड करें पंजाब गोर्मेंट है हमारे पास फांड्स मिलें और वो उसके उपर लोगों की काम करें और ताकि हम एक अच्छी पॉजिशन में आ सकी अगर तो वह ऐसी लड़ते रहे तो फिर मेरा नहीं ख्याल कि राज़ लग जज जिस पॉजिशन में हैं वो हार सकते हैं अब आखर में मैं अपना जो कैन डेट जब अपना पैनल जो मेरी नजर में जो मेरी सोच में जो मेरी मांदारी के मताबक जो पारिटी को सर्व कर सकता है और बैस फाइट दे सकता है नून लीग को वो ये है एनने 136 पर मेरे ख्याल में चोधरी मसूफ शब कदर बेरा का हक बनता है उन्होंने पहले भी पारिटी के लिए यानि के अलका छोड़ा है और पारिटी के कहने पर वो अपने हलक किया है हार एमट में नज़र आए हैं पारिटी को हर जगा रिप्रेजेंट किया है अलाके में अवामी खिद्मत की है काम करवाए हैं और हर वक्त लोगों को अवेलिबल थे तो वह भी बहतरीन च्वाइस हैं और दूसरी सीट पर चोधरी अब्दिल्ला तायर या मेरे अब उसमें जो पैच अब करें कि दोनों में से कौन अलेक्शन लड़ेगा और मेरे ख्याल में चोधरी अब्दिल्ला तहर का ही हक बंद रहा इस वक्त सलीम जो आपके मेर अब्दस्तार हैं वो एक वरकर बंदे हैं पड़े लिखे बंदे हैं उनको आप सेनेट में बिजस्ट क का बंदा है उन्हें अगर आईटी चाहती है कि ऐसी वास सेनेट में पहुंचे जो किसानों गरीबों और मजाराओं की बात करें तो वो बेस्तरी चोईस बन सकते हैं और वो इस तरह हमारा जो ये वाली सीट है ये इसमें हम अच्छी पोजिशन में आ सकते हैं तो यह तर ज ले कि आउंगा जहां से समसाम बखारी और नदीम बास रुबेरा वो पिशली दफ़ा अलेक्शन लड़े थे और चौधरी खलील और रह्मान साब थे वो अज़ाद मीद्वा थे अब इस लके क्या पोजिशन है वो अगली वीडियो में बताएंगे आपके कमेंट साब की स जो डिस्ट्रिक्स हैं पाक पतन है साहीवाल है कसूर है इनकी तरफ जहां पर मेरी नौलीज है उसके वाले से बात करूँ फिर उसके बाद दूसरे जो में में हलके हैं जहां पर मैं समझता हूं कि पारटी की सब्सक्राइशन कमज़ोर है और पारटी को कैनिडेट्स की और पैनल की और क्या सूरतिहाल है वो आप लोग कि सशेथ करूँगा आप अपनी राय से मुझे अगाह करते ने इन्शाला दला आपको मैं इस हवाले से अच्छे वीडियो लात रहूंगा शुक्रिया